नमस्कार संसर टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ प्रत्यबिम शर्मा प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी आज अर्बन प्लैनिंग डिवलप्मेंट और सैनिटेशन विशेपर आउनलाइन माध्यम से संबोधित करने जा रहे हैं आईए आपको सीधा लिए चलते हैं आज की वेबिनार में हमने बजट के अनॉंस्मेंट से चार ब्रेक आउट सेशन का आयोजन किया है पहला अर्बन प्लैनिंग जिसमें 15,000 करोड का इंट्रेस्ट फ्री लोन जो स्टेट्स को दिया जा रहा है ताकि वो अर्बन प्लैनिंग रिफॉर्म्स टाउन प्लैनिंग स्कीम लैंड पूली वगएरा कर सकें दूसरा ब्रेक आउट सेशन अर्बर इंफ्रास्ट्रेक्टर डेवल्लप्मेंट फंड मिनिस्पल बॉंड्स प्रॉपर्टी टैक्स रिफॉर्म और यूजर चार्जेस पे है तीसरा ब्रेक आउट सेशन मैन होल टू मशीन होल जो पूरा मेकिनाइजेशन की ड्राइव अगेंगे उस पे हैं सर ये आज की वेबिनार हाउसिंग और अर्बर अफिर्स मंतराले लीड लेके एंवार्मेंट मिनिस्ट्री के साथ को लीड में सोशल जस्टिस मंतराले फर्टिलाइजर ड्रिंकिंग वॉर्टर और सैनिटेशन और डिपार्ट्मेंट और फानिशल सर प्रदार मंत्री जी से हमारा मार्ग दिंद्र से शुन करने के लिए उन्हें आमंत्रित करता हूँ आप सभी का अर्बन डेवलोप्मेंट जैसे इस महत्वपून विशेपर बजेट वेमिनार में स्वागत है साथ्यों ये दुरभाग्य रहा कि आजादी के बाद हमारे देश में इका दुका ही प्लांट सीटी बने आजादी के 75 वर्षों में देश में 75 नए और बड़े प्लांट सीटी बने होते तो आज भारत की तस्वीर कुछ और ही होती लेकिन अब 21 सदी में जिस तरह भारत तेजगती से विकास कर रहा है आने वाले समय में अनेको नए शहर ये भारत की अनिवारियता होने वाली है ऐसे में भारत में अर्बन डेवल्प्मेंट के दो प्रमुक पक्ष है नए शहरों का विकास और पुराने शहरों में पुरानी व्यवस्ताओं का आधुनी कराँ इसी विजन को सामने रखते हुए हमारी सरकार ने हर बजेट में अर्बन डेवल्प्मेंट को बहुत महत्वत दिया है इस बजेट में अर्बन प्लानिंग के मानकों के लिए पंद्रा हजार करोड रुपिय का इंसेंटिव भी तै किया गया है मुझे विश्वास है इससे देश में प्लान और व्यवस्तित शहरी करण की नई शुरुवात होगी इसे गती मिलेगी साथियों आप सभी एक्सपर्ट जानते हैं कि अर्बन डेवल्प्मेंट पे अर्बन प्लानिंग और अर्बन गवननस दोनों की बहुत बड़ी भूमिका होती है शेहरों की खराब प्लानिंग या प्लान बनने के बाद उसकी सही इंप्लिमेंट न होना हमारी विकास यात्रा के सामने बड़ी चुनोतियां पैदा कर सकता है अर्बन प्लानिंग के तहट आने वाली स्पेशल प्लानिंग हो ट्रांस्पोर्ट प्लानिग हो अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर प्लानिग हो बॉटर मेनेजमेंट हो इन सभी एरियाद में बहुत फोकस वे में काम करना जरूरी है इस वेबिनार के अलग-अलग सेशन्स में आप तीन सवालों पर जरूर फोकस करें पहला राज्यों में अर्बन प्लानिंग इकोसिस्टिम को कैसे स्ट्रेंदन किया जाए दूसरा प्राइवेट सेक्टर में उपलब्द एक्सपर्टाइज का अर्बन प्लानिंग में कैसे सही इस्तिमाल हो तीसरा ऐसे सेंटर आफ एक्सलेंसीज कैसे डेवलॉप किये जाए जो अर्बन प्लानिंग को एक नए लेवल पर लेकल जाए सभी राज्य सरकारों को और अर्बन लोकल बोडिस को एक बात हमेशा याद रखनी होगी वे देश को विक्सित बनाने में तब ही अपना योगदान में पाएगे जब वो प्लान अर्बन एरियात को तयार करेगे हमें ये बात की बड़ी भात ही समझी होगी कि अमरित कार में अर्बन प्लाने ही हमारे शहरों का भाग्य निर्धारित करेगी और भारत के वेल प्लान शहर ही भारत के भाग्य को निर्धारित करेंगे जब प्लानिंग बहतर होगी तब ही हमारे शहर क्लाइमेट रेजिलियन और वाटर शिक्यूर भी बनेंगे साथियो इस वेबिनार में अर्बन प्लानिंग और अर्बन गवर्नस के जो एक्सपर्स है उनसे मेरा एक विशेश आगरह है आपको ज़्यादा से ज़्यादा इनोवेटिव आइडियाज के बारे में सोचना चाहिए जी आई एस बेज मास्टर प्लानिंग हो अलग-अलग तरह के प्लानिंग टूल्स का विकास हो एफिशेंट हुमन डिसोर्सीज हो कैपेसिटी बिल्लिंग हो हर एरिया में आपकी बड़ी भूमिका हो सकती है आज अर्बन लोकल बोडिज को आपके एक्सपरटाइज की बहुत जरूरत है और यही जरूरत आपके लिए अनेक आउसर पैदा करने वाली है साथियों शहरों के विकास का एक इंपोर्टन पीलर होता है ट्रांस्पोर्ट प्लानिंग हमारे शहरों की मोबिलिटी अनिंटरप्लेड होनी चाहिए 2014 से पहले देश में मेट्रो कनेक्टिविटी की क्या स्तीती थी आप अच्छी तरह जानते हैं हमारी सरकार ने कई शहरों में मेट्रो रेल पर काम किया है आज हम मेट्रो नेट्वर्क के मामले में कई देशों से आगे निकल चुके हैं अब जरूरत है इस नेट्वर्क को मजबूत करने की और फास्ट और लास्ट माइल कनेक्टिविटी उपलब्द कराने की और इसके लिए जरूरी है एफिशन ट्रांस्पोर्ट प्रानिंग के सहरों में सडकों का चौड़ी करन हो ग्रीन मोबिलिटी हो एलिवेटेड रोड्स हो जंक्षन इंप्रूमेंट हो इन सभी कंपोनेंट्स को ट्रांस्पोर्ट प्रानिंग का हिस्सा बना नहीं होगा साथियों आज भारत सर्कुलर एकोनामी को अर्बन डेवलप्मेंट का बड़ा आधार बना रहा है हमारे देश में हर दिन हजारों टन मिनिस्पल वेस्ट पैदा होता है इसमें बैटरी वेस्ट एलेक्टिकल वेस्ट अटो मोबाइल वेस्ट और टायर जैसी चीजों से लेकर कंपोज बनाने तक की चीजे होती है 2014 में जहां देश में केवल 14-15 प्रतिशत वेस्ट प्रोसें होती थी वहीं आज 75 प्रोसेंट वेस्ट प्रोसेस हो रहा है अगर ये पहले ही हो गया होता तो हमारे शहरों के किनारे कूडे के पहड़ों से ना बरे होते आज वेस्ट की प्रोसेसिंग करके इन कुडे के पाड़ों से भी शेहरों को मुक्त करने का काम किया जा रहा है इसमें कई इंडस्ट्रीज के लिए रीसाइकलिंग और सर्कुलरिटी के धेर सारे अवसर है इस खेत्र में कई स्टार्ट अप्स कापी अच्छा काम भी कर रहे हैं हमें इन्हें सपोर्ट करने के जरूत है इंडस्ट्री को वेस्ट मैनेजमेंट के पूरे पोटेंशल को इस्तमाल करना चाहिए हमने अमरत योजना की सब्रता के बाद शेहरों में पीने के साब पानी के लिए अमरूट 2.0 उसको लॉंच किया था इस योजना के साथ अब हमें पानी और सिवेज के ट्रेडिस्ट्रल मोडल से के आगे की प्लानी करनी ही होगी आज कुछ शेहरों में यूजने वाटर का ट्रिट्मेंट करके उसे इंडिस्ट्रिल यूज के लिए भेजा जा रहा है वेस्ट मेनेजमेंट के इस शेत्र में भी प्राइवेट सेक्टर के लिए अपार संभावनाए बन रही है साथियों हमारे नए शहर कच्रा मुक्त होने चाहिए वाटर सिक्योर होने चाहिए और क्लाइमेट रेजिलियन्ट होने चाहिए इसके लिए हमें टियर टू और टियर थी शहरों में अर्बन इंफ्रास्रक्टर और प्लानिंग में निवेश बढ़ाना होगा आर्किटेक्चर हो, जीरो डिस्चार्ज मोडल हो, एनर्जी की नेट पोजिलिविटी हो, जमीन के इस्तेमाल में एफिशंसी हो, ट्रांजीट कोरिडोर्स हो, या पब्लिक सेवाओं में AI का इस्तेमाल हो आज समय है कि हम अमारी फ्यूचर सिटीज के लिए नरी परिभाशा प्ताए करें, नए परामिटर सेट करें, हमें देखना होगा कि अर्बन प्लानिंग में बच्चों का ध्यान रखा जा रहा है या नहीं बच्चों के खेलने कुदने की जगों से लेकर साइकल तक चलाने के लिए उनके पास अब परियाप्त जग़ है ही नहीं अर्बन प्लानिंग में हमें इसका भी ध्यान रखना हो साथियों शहरों के विकास के समय इस बात का भी धान रखा जाना आवशक है कि इसमें शहरी लोगों के विकास के भी समभावनाय समाईथ हो यानि हम जो योजनाए बना रहे हैं नीतिया बना रहे हैं वो शहरों के लोगों के जीवन तो आसान बनाए उनके खुद के विकास में भी मदद करे इस साल के बजेट में PM आवास योजना के लिए करीब करीब 80,000 करोड रुपिये खर्च करने का कमिटमेंट किया गया है जब भी कोई घर बनता है तो उसके साथ सिमेंट, स्टील, पैंट, फरनिचर जैसे कई उद्योगों के व्योसायों की गति मिलती है आप कल्पना कर सकते हैं इससे कितने उद्योगों को कितना बड़ा बुस मिलेगा आज शहरी विकास के खेत्र में फुचरिस्टिक टेक्नलोजी की भूम का बहुत बड़ गई है हमारे स्टार्ट अप्स को, इंडिस्टी को इस दिशा में सोचने और तेजी से काम करने की आवशक्ता है जो संभावनाय मोजूद है हमें उनका भी लाब लेना है और नए संभावनाओं को जन्म भी देना है सस्ट्रेनेबल हाउस टेक्नलोजी से लेकर करके सस्ट्रेनेबल स्टीज तक हमें नए सॉलूशन्स खोजने हैं साथियों, मैं आशा करता हूँ कि आप सब इन विशयों पर इसके सिवाई भी बहुत सारे विशयों हो सकते हैं गंबीर विचार भी मस्क करेंगे इस विचार को आगे बढ़ाएंगे संभावनाओं को साकार करने का परफेक्ट रोड मैप रास्ता बताएंगे इसी भावना के साथ आप सभी को एक बार फिर बहुत बहुत सुपकामना हैं बहुत बहुत धन्यवाद आप देख रहेते हैं